अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाने वाले हैं chicken fried rice, जो मोस्टली सबका फेवरेट होता है। और हम ज़ोमैटो से या रेस्टोरेंट में जाके जो दो से चार सौ, पाँच सौ रुपये खर्चा करके बाहर से खा के आते हैं, वो हम अपने घर में ही बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी एंड यमी बनने वाला है। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले हमने लिया है एक बाउल में चिकन। तो ढाई सौ ग्राम मैंने चिकन ले लिया है, boneless chicken है ये। और इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून धनिया powder, one teaspoon red chilli powder, दो चम्मच हमने लिया है कॉर्नफ्लोर और आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे नमक और थोड़ी सी इसमें हम डालेंगे हल्दी और एक छोटा चम्मच इसमें डालेंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच इसमें हम डार्क soya sauce डालकर 20 से 30 मिनट तक रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। और अब एक पैन में हम लेंगे दो चम्मच ऑयल और इसमें हम डालेंगे चार अंडा। तो अंडे की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसे हम तीन से चार मिनट तक फ्राई करके निकाल लेंगे। और उसी पैन में हम डालेंगे वापस से दो चम्मच ऑयल और जो चिकन हमने मैरिनेट किया था उसे डाल देंगे और इसे हम सात से आठ मिनट तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए हमारा चिकन फ्राई हो चुका है। अब इसे भी हम निकाल लेंगे। और अब हम दूसरा पैन लेंगे, उसमें लेंगे हम दो चम्मच ऑयल और उसमें हम डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। और ये वेजिटेबल्स मैंने लिए हैं कुछ, जिसमें लिया मैंने शिमला मिर्च, गाजर, हरा प्याज और पत्ता गोभी। और अब जो हरी प्याज का वाइट पार्ट होता है वो इसमें हम डालेंगे और अदरक लहसुन के साथ उसे हम 30 से 40 सेकंड तक फ्राई कर लेंगे। इन्हें हमें ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का फ्राई करना है। और इसमें हम डालेंगे अब पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और गाजर। और यहाँ पे मैंने चार से पाँच मिर्ची ली ली हुई है कट करके बारीक, तो इसमें से भी हम थोड़ा डाल देंगे। और इसे हम एक ही साथ फ्राई नहीं करेंगे, आप दो से तीन बार में फ्राई करेंगे। तो मैंने 500 ग्राम चावल लिया हुआ है, तो इसे मैं दो से तीन बार में फ्राई करूँगी। तो ये सब्जियाँ हम दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे अब चावल। तो ये दो कप के करीब मैंने चावल लिया हुआ है, ये इसमें हम डालेंगे। और चावल मैंने पहले ही बना के ठंडा कर लिया हुआ है। तो चावल हम जब बनाएंगे ना तो इसमें दो चम्मच तेल और एक चम्मच नमक डालकर बनाएंगे। चावल थोड़ा खिले खिले होते हैं और बनाकर इसे हम छान लेंगे, पानी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे और छान लेंगे तो चावल खिले खिले होते हैं। अब इसमें हमने डाली है हरी प्याज, तो थोड़ा सा हरी प्याज भी इसमें हम डाल देंगे। और इसी के साथ हम डालेंगे आधा चम्मच नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच ग्रीन चिली पेस्ट, तो इसकी जगह आप रेड चिली पेस्ट भी डाल सकते हैं, मैंने ग्रीन चिली पेस्ट डाला हुआ है। और एक चम्मच हम लेंगे डार्क soya sauce, इसे भी डाल देंगे। और इसी के साथ हम डालेंगे एक छोटा चम्मच vinegar. और ये जो हमने अंडे फ्राई किए थे इसमें से थोड़ा हम अंडा डालेंगे। तो जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, इन सारी चीज़ों की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे चिकन और ये अंडे और सब्जियों की। और इसे हम तीन से चार पार्ट में डिवाइड करके बना रहे हैं। थोड़ा-थोड़ा जब बनाते हैं तो ये अच्छे से फ्राई भी हो जाता है। और ये मैंने डाल दिया है चिकन। तो चिकन के मैंने थोड़े से और छोटे पीसेस कर लिए हैं क्योंकि लुक इसका और अच्छा आने लगता है कट करने के बाद।
ऊपर से ये थोड़ा ब्राउन रहता है, अंदर से वाइट देखने में अच्छा लगता है। तो इसे भी हम डाल के दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट में अच्छे से कुक हो जाते हैं और ये देखें रेडी हो गया हमारा chicken fried rice. तो देखिए कितनी ईजी तरीके से ये बन के तैयार हो जाता है घर पे ही। बस आप प्रिपरेशन कर लें तो ये आठ से दस मिनट में बन के रेडी हो जाता है बहुत ही ईजी तरीके से। तो ये देखिए बन के रेडी हो गया हमारा chicken fried rice. तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़।